आज आपका फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम ये देखेंगे कि कक्षा दस का जो विज्ञान का पेपर आता है उसमें कौन कौन से पाठ में से कितने अंक के प्रश्न आते हैं, और साथ में ये भी देखेंगे कि मंथ वाइज सिलेबस क्या है, कौन से मंथ में हमें कौन सा पाठ कवर करना है। तो पहले हम ये देखेंगे कि कौन कौन से पाठ में से कितने अंक के क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले आती है इकाई एक, रासायनिक पदार्थ प्रकृति एवं व्यवहार, यानी केमिस्ट्री का पोर्शन आता है, रसायन विज्ञान का पोर्शन आता है। और इसमें से पाठ एक, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, अम्ल क्षारक एवं लवण, धातु एवं अधातु और कार्बन और उसके यौगिक, इन चारों पाठों में से इन चारों पाठों में से बीस अंक के प्रश्न आएंगे। उसके बाद दूसरा आता है जीव जगत। जीव जगत इकाई आती है, उसमें ये पाठ हैं जैव प्रक्रम, नियंत्रण एवं समन्वय, जीव जनन कैसे करते हैं और अनुवांशिकता। इन चारों में से अठारह नंबर के प्रश्न आएंगे। उसके बाद प्राकृतिक घटनाएं इकाई है प्राकृतिक घटनाएं, और इसमें आते हैं प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन, मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, विद्युत और विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। इन दोनों में से दस नंबर के प्रश्न आएंगे और इन दोनों में से दस नंबर के प्रश्न आएंगे। उसके बाद प्राकृतिक संसाधन जो कि हमारा पर्यावरण है, इसमें से दो नंबर के प्रश्न आएंगे। तो इस तरह से देखिए ये हो गए बीस और अठारह, दस और दस और दो, तो टोटल जो प्रश्न आएंगे वो आएंगे साठ अंक के, मतलब साठ अंक का हमारा पेपर आएगा फाइनल में। जो वार्षिक परीक्षा है उसमें साठ अंक का पेपर आएगा। उसके बाद प्रायोगिक परीक्षा मतलब जो प्रैक्टिकल होंगे वो बीस नंबर के होंगे। आंतरिक मूल्यांकन जो कि स्कूल बेस्ड असेसमेंट के होते हैं वो बीस नंबर के आएंगे। तो टोटल अंक होंगे सौ नंबर, यानी हमारा जो पेपर आएगा वो साठ नंबर का आएगा और प्रैक्टिकल्स के बीस नंबर लगेंगे। और इंटरनल असेसमेंट मतलब ये जो आंतरिक मूल्यांकन होता है कि बच्चे का व्यवहार कैसा है, बच्चा होमवर्क करता है नहीं करता है, स्कूल में उपस्थित होता है कि नहीं होता, तो इन सब के बीस नंबर लगेंगे। तो ये फिर होंगे सौ अंक। तो इसके बाद हम ये देखेंगे कि मंथ वाइज सिलेबस क्या रहेगा, हमें कौन से मंथ में कौन सा चैप्टर कवर करना है। तो अप्रैल में देखिए, अप्रैल में हमें अध्याय एक जो पहला पाठ है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण कवर करना है। और इसमें जो प्रयोग है वो है लोहे की कील के जलीय कॉपर सल्फेट विलयन के साथ रासायनिक अभिक्रिया का अध्ययन करेंगे, ये वाला प्रयोग करना है। और उसके बाद अध्याय पाँच कवर करना, अध्याय पाँच जैव प्रक्रम है और इसमें हमें ये टॉपिक कवर करने हैं अप्रैल में, पोषण और श्वसन, ये अप्रैल में कवर कर लेने हैं। और जो प्रयोग है वो है स्टार्च घोल पर एमिलस की क्रिया का अध्ययन करें, ये प्रयोग करना है।
उसके बाद अप्रैल में अध्याय नौ भी कवर करना है। अध्याय नौ है प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन, और उसमें ये वाले टॉपिक प्रकाश का परावर्तन और गोलीय दर्पण, ये वाले दो टॉपिक हमें अप्रैल में कवर कर लेने हैं। तो, तो इसमें देखिए पाठ एक, पाठ एक पूरा करना है, पाठ एक, पाठ पाँच के ये दो टॉपिक और पाठ नौ उसके ये दो टॉपिक। इसके बाद मई पर आते हैं। मई में हमें क्या क्या पढ़ना है, मई में हमें क्या क्या कवर करना है, अध्याय दो, अध्याय दो अम्ल क्षारक एवं लवण, ये पढ़ना है पूरा पाठ। उसके बाद इसके जो प्रयोग है, पीएच पत्र का उपयोग कर ठोस पदार्थों के विलयनों या फलों के नमूने का पीएच ज्ञात करना है। प्रयोग दूसरा करना है, दर्शाएं कि कॉपर सल्फेट के क्रिस्टलों में क्रिस्टलीय जल होता है, क्रिस्टलीकरण का ये प्रयोग करना है। उसके बाद पाठ पाँच का देखिए, पाठ पाँच के दो टॉपिक हमने शुरू में कवर किए हैं, पाठ पाँच के ये वाले टॉपिक हमने अप्रैल में कवर किए हैं। अब जो बचे हैं वो टॉपिक वहन और उत्सर्जन, ये मई में कवर करना है। उसके बाद अध्याय नौ, अध्याय नौ के भी जो दो टॉपिक हमने पहले कवर किए हैं अप्रैल में, अब अध्याय नौ प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन में से प्रकाश का अपवर्तन कवर करना है मई में। उसके बाद ये वाला प्रयोग करना है कि किसी दूरस्थ बिंब का प्रतिबिंब बनाकर एक पतले उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना, उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना, ये वाले टॉपिक हमें मई में कवर करने हैं। इसके बाद जून में ग्रीष्म अवकाश हो जाता है, छुट्टियां हो जाती हैं, और जुलाई में देखिए अध्याय छः, अध्याय छः नियंत्रण और समन्वय है, इसमें प्रयोग है पादपों में प्रकाशानुवर्तन तथा गुरुत्वानुवर्तन की परिघटनाओं का अध्ययन करें, ये पाठ छः में से प्रयोग करना है। जुलाई में सिर्फ यही पाठ कवर करना है हमें। उसके बाद अगस्त में, ये अगस्त है, अगस्त में अध्याय सात कवर करना है, जीव जनन कैसे करते हैं, पूरा पाठ हमें ये पढ़ना है। इसके बाद प्रयोग है इसमें पुष्प के भागों तथा लैंगिक प्रजनन में इनकी भूमिका का अध्ययन करें। उसके बाद पाठ दस है, पाठ दस मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, ये भी पूरा पढ़ना है, ये है अगस्त में। और इसमें जो प्रयोग है वो है कांच के प्रिज्म से गुजरने वाली प्रकाश किरण का पथ अनुरेखित करें तथा विचलन कोण मापें, ये हमें अगस्त में कवर करने हैं। उसके बाद सितंबर में अर्धवार्षिक परीक्षा आ जाएगी और उसकी दोहराई करनी है। तो यहाँ पर हमें सितंबर तक, सितंबर तक देखिए पाठ एक, सितंबर तक पाठ एक और पाठ पाँच, एक पाँच नौ दो, उसके बाद पाँच का जो आधा रह गया था वो नौ, नौ का आधा रह गया था, और छः और सात और दस, मतलब हमें सितंबर तक पाठ एक, पाठ दो, पाठ पाँच, पाठ छः, पाठ सात, पाठ नौ और पाठ दस। ये वाले पाठ हमें सितंबर तक कवर करने हैं और इनमें से ही अर्धवार्षिक परीक्षा का जो पेपर बनेगा वो बनेगा। इनके बीच में देखिए तीसरा पाठ और चौथा पाठ और आठवां पाठ, ये पाठ जो हैं वो आगे कवर करेंगे। तो यहाँ तक हमें अर्धवार्षिक परीक्षा तक ये ये पाठ कवर करने हैं और इन पाठों में से ही अर्धवार्षिक परीक्षा का जो पेपर आएगा वो आएगा। उसके बाद अक्टूबर में, उसके बाद अक्टूबर में पाठ तीन धातु और अधातु पढ़ना है और उसमें जो प्रयोग है वो है विभिन्न ताप अवस्थाओं में धातुओं की जल के साथ अभिक्रियाओं का अध्ययन करें। उसके बाद पाठ ग्यारह विद्युत, इसमें प्रयोग है किसी प्रतिरोधक के सिरों के बीच विभवांतर की उससे प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा पर निर्भरता का अध्ययन करें तथा उसका प्रतिरोध ज्ञात करें और ओम के नियम को सत्यापित करें। उसके बाद नवंबर में पाठ चार है कार्बन और उसके यौगिक, ये एक पाठ ही काफ़ी है, काफ़ी बड़ा पाठ है ये। इसमें प्रयोग है अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल के मध्य एस्टरीकरण अभिक्रिया का अध्ययन करेंगे। उसके बाद दिसंबर में पाठ आठ है अनुवांशिकता और पाठ बारह भी कवर करना है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, ये दिसंबर में ये दोनों पाठ कवर करने हैं। इसमें प्रयोग है किसी छड़ चुंबक की चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को आरेखित करें। और पाठ तेरह ये भी दिसंबर में कवर करना है हमारा पर्यावरण, तो इसमें पाठ आठ, पाठ बारह और पाठ तेरह दिसंबर में ये कवर करने हैं। उसके बाद जनवरी और फरवरी में रिवीजन करनी है और मार्च में वार्षिक परीक्षाएं होती हैं। तो यहाँ पर देखिए अर्धवार्षिक परीक्षाओं के बाद पाठ तीन और उसके बाद पाठ ग्यारह, पाठ तीन, ग्यारह, चार, आठ, बारह और तेरह, पाठ तीन, ग्यारह, चार, आठ, बारह और तेरह, ये जो पाठ बच गए थे ये अर्धवार्षिक परीक्षाओं के बाद कवर करने हैं और वार्षिक परीक्षाओं तक पूरा रिवीजन करना है। तो ये था हमारा पूरे सिलेबस का मंथली डिस्ट्रीब्यूशन कि किस तरह से हमें हर महीने कौन सा चैप्टर कवर करना है। तो इसी तरह से हम अगले वीडियो में गणित के सिलेबस का मंथली डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे। Thanks for watching.